वो शाम के डिनर की यहाँ पर तैयारियाँ होने लग गई हैं। ये कैफ़े भी जहाँ मैं शूट करता हूँ जनरली इतनी भीड़ होती नहीं, आज बहुत ज़्यादा भीड़ है। और सूरज देवता गजब गजब है। तो यार अभी शाम के 6 बज रहे हैं, मैंने शॉर्ट नैप ली बढ़िया सी अभी, और फिर मैंने सोचा कि अब शांति से वीडियो बनाऊँगा। 3-4 बजे बनाना था, बट इतनी ज़्यादा धूप थी जिसकी हद नहीं है। फिर मैंने सोचा थोड़ा सा और छाँव होने देते हैं, और अभी भी बाप रे बाप 6 बज गई है, डिनर की यहाँ तैयारियाँ चालू हो गई हैं, लेकिन सूरज देवता टस से मस नहीं हो रहा है। तो आज का एक कह लो व्लॉग कह लो, वीडियो कह लो, जो भी मर्जी हो आपकी। तो इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये बताने वाला हूँ कि Rome शहर जहाँ पर मैं हूँ, the capital city of Italy, one of the biggest city in Italy, कैसा है स्टूडेंट्स के लिए, यहाँ का जो है जॉब मार्केट कैसा है, ये सब आज जो है हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले कहीं एक जगह चलना पड़ेगा तभी जाके बात की जा सकती है। तो Rome यार मुझे मतलब डिसेंट लगता है। वैसे तो सिटी काफ़ी अच्छी, क्योंकि जितनी भी आसपास की सिटीज़ है, कसिनो कह लो या आसपास के जितने भी छोटे छोटे टाउन्स है, वहाँ पर जितने भी स्टूडेंट्स रहते हैं मोस्टली Rome में ही आते हैं काम करने के लिए, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ ऑब्वियसली बड़ी सिटी है तो ज़्यादा है इस वजह से। और स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा फेवरेबल सिटी इसलिए भी क्योंकि यहाँ पर 3 मेजर पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ लोकेटेड है, Sapienza University of Rome, University of Rome Tor Vergata और अपना रोमा त्रे यूनिवर्सिटी। और प्राइवेट में भी अच्छी खासी यूनिवर्सिटीज़ है, Rome बिजनेस स्कूल कह लो, लमसा कह लो, यूनिट कह लो, and so many. So international student community की होने की वजह से जो है यहाँ पर काफ़ी सारे इवेंट्स भी होते हैं, जैसे एरास्मस के काफ़ी सारे इवेंट्स होते हैं। नाइट में क्या होता है कि वो लोग हर वीक है ना कहीं पर रेस्टोरेंट बुक करते हैं और रेस्टोरेंट में सब जितने भी एरास्मस कम्युनिटी के स्टूडेंट्स होते हैं सबको बुलाते हैं, तो काफ़ी अच्छा माहौल बनता है। एक दो बार मैं भी गया हुआ हूँ पहले पहले तो हाँ। और बाकी सिटी की बात करें स्पेसिफिकली तो मतलब अगर घूमने का मन बहुत है आपका तो यहाँ पर इतनी सारी प्लेसेस है जहाँ पर आप विजिट कर सकते हो। वेटिकन जा सकते हो, कोलोजियम जा सकते हो, एंड पैंथियन, ट्रास्टेवेरे, फाउंटेन रोमा, बहुत सारी प्लेसेस है जहाँ पर जा सकते हो। तो घूमने के लिए तो आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। आसपास Rome के आसपास भी बहुत सारी जगह है, रियती जा सकते हो, बीच अगर एंजॉय करना हो तो। Yes, lot of places to explore near Rome, तो उस चीज़ में कभी आपको कमी नहीं आने वाली। और Rome की सिटी जो है ना वो काफ़ी बड़ी सिटी है, तो यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन भी मतलब डिसेंट ही कहूँगा, मैंने इससे भी अच्छे अच्छे ट्रांसपोर्टेशन देखे, लेकिन फिर भी 70-80% अच्छा ट्रांसपोर्टेशन है, तो कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है, तो आप बढ़िया तरीके से इसको एक्सप्लोर कर सकते हो। ये तो है। काफ़ी सारे लोग जब सुबह सुबह जॉब पर जाते हैं तो बेचारे मेट्रो से ही जाते हैं, बस के निर्भर ही जाते हैं, तो वो कनेक्टिविटी अच्छी होने के कारण वहाँ कहीं ना कहीं आपके लिए सॉर्टेड होने वाली ये चीज़। तो देखो गाइस, ये ऐसी होती है फुल्ली फंडेड स्कॉलरशिप, ये लाजियो की है, जिससे मेरा education जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट हुआ हुआ है।
हाँ, तो यहाँ पर पहले मैं रख देता हूँ, फिर बात करता हूँ। हाँ जी गाइस, तो अगर मैं जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ की बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है। Rome और मिलान ये दोनों ही शहर है जो जॉब्स के लिए जाने जाते हैं। टूरिज़्म में, हॉस्पिटलिटी में और IT में करना चाहते हो तो ये कंट्री, ये सिटी को ऑप्ट कर सकते हो। बहुत सारे रेस्टोरेंट्स, बार्स, कैफ़े और टूरिज़्म होने की वजह से ये सब बहुत ज़्यादा बूम पर होते हैं और इसी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा स्टाफ इन फील्ड्स में ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। और काफ़ी सारे इंटरनेशनल कंपनीज़ के सेटअप्स भी यहाँ पर है, ऑफिसेज यहाँ पर है, तो उसका भी एक एज आपको फॉर श्योर मिलेगा। काफ़ी सारे हेडक्वार्टर्स यहाँ पर इंटरनेशनल कंपनीज़ के हैं। और जनरल जो वेबसाइट्स होगी यहाँ पर जॉब ढूंढने की वो स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इंडीड एक है प्लेटफॉर्म जो कि अच्छा यहाँ पर वर्क करता है, और बाकी Facebook मार्केट वगैरह से भी आप जॉब ढूंढ सकते हो। Rome में कुछ लोग जो है वो रोमन डायलेक्ट में अपनी इटालियन में भी डायलेक्ट्स होते हैं, तो एक ही रोमन डायलेक्ट है तो यहाँ के लोग वैसे ही बोलते हैं। सैलरीज़ की बात करें तो सैलरीज़ यहाँ पर जो है पार्ट टाइम है, ऑब्वियसली और 20 आवर्स होते हैं अलाउड वर्क करने के लिए हम यहाँ पर। तो यहाँ पर आप 700 यूरोस पर मंथ अर्न कर सकते हैं in part time job. This is the maximum 700-800 maximum amount है, क्योंकि सैटरडे संडे को भी एक्स्ट्रा वर्किंग आवर्स कर सकते हो चाहो तो इतना अमाउंट कर सकते हो। पर आवर का रेट 5 to 7 euro के बीच में कहीं ना कहीं आपको मिलता है। तो ये तो सैलरी की बात रहती है, जिससे आराम से मतलब you can save a bit also, और साथ ही साथ जो है अपने लिविंग एक्सपेंसेस को तो मैनेज कर ही सकते हो। 500 यूरोज़ मैंने बताया ही था। अब इसी से रिलेटेड मैंने एक पहले रील भी बनाई थी कि आप जॉब्स की सिचुएशन पे, तो मतलब यहाँ पर ऑलमोस्ट सारे ही स्टूडेंट्स को तो नहीं, 80-90% स्टूडेंट्स को जॉब्स मिल ही जाती है। पार्ट टाइम की बात कर रहा हूँ, कहीं ना कहीं कोई सी भी फील्ड में अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो अपनी इच्छाओं पे से, तो कि यार मैं ऐसी जॉब करूँगा तो फिर वो मुश्किल होती है। कुछ भी बहुत सारी जॉब्स होती है, जैसे कि डिलीवरी में तो बॉयज़ का सॉर्टेड सीन रहता है, वो कर सकते हैं। गर्ल्स का कहीं ना कहीं रेस्टोरेंट में जो कमरेरे के करते, मेरे घर में जिस घर में रहते दो कमरेरे, मतलब वेटर की जॉब कर रहे दो लोग। फिर उसके बाद अभी परसों नरसों में एक से मिला था, वो जो है केयर टेकर की जॉब कर रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि ओल्ड लोग बहुत है तो उनको केयर टेकर चाहिए रहते गर्ल्स के लिए स्पेशली, तो वाली जॉब्स कर सकते हैं। तो ये कुछ मेजर मेजर जॉब्स हैं। अब मैं कहूँगा कि इंग्लिश टीचर की जॉब्स मिल जाएगी तो हाँ वो भी ट्राई कर सकते हो आप। यूनिवर्सिटी में भी काफ़ी जॉब्स कई बार मिल जाती है, बट वो बहुत लिमिटेड होती है। तो लिमिटेड जो जॉब्स है ना वो मैं आपको बता ही नहीं रहा हूँ। तो ऐसे बहुत सारी फील्ड्स है जिसमें लिमिटेड जॉब्स मिल सकते हो। टेलरिंग की जॉब भी कर सकते हो अगर आपको एक्सपीरियंस है तो। इलेक्ट्रिशियन की, इलेक्ट्रिक का कुछ काम आता हो, मोबाइल रिपेयरिंग वगैरह का, तो वहाँ पे भी कर सकते हो। ऐसी बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स होती है जहाँ पर वो आपको अपना लक आजमाना रहता है। तो जैसे ये लोग ऐसे रख देते बेड वगैरह बाहर, तो यहाँ पर क्या काफ़ी सारे होमलेस लोग भी रहते हैं, तो वो लेके चले जाते हैं यहाँ से। तो यही है pretty much scene about the jobs कि यार मतलब अच्छी लाइफ है यहाँ पर एक्चुअली में। शुरू शुरू में एंजॉय करोगे, सब करोगे। अब मेरे को यार 5 साल हो चुके हैं, अब मैं बोर हो गया हूँ ये सब चीज़ों से, सच बता रहा हूँ। इसलिए मैंने बोला था स्टार्टिंग में कि मेरे को डिसेंट लगता है Rome.
वो ऐसे ही है, थोड़े ज़्यादा टाइम ले लेता हूँ ना आप, क्योंकि मैंने इससे भी काफ़ी खूबसूरत जगह देखी हुई है जहाँ पर मेरे ज़्यादा अच्छे एक्सपीरियंसेस रहे हुए, तो इसलिए शायद ऐसा हो सकता है। बाकी overall pretty good city, you can definitely come here and work. और स्टूडेंट हो यहाँ पर अगर सेपियंजा में या यहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटी से, तो बहुत ही अच्छी बात है, यहाँ के एक्सपोजर अलग ही लेवल का आपको मिलेगा। So for all of this things I think it's better to learn Italian language to make good Italian friends, and second to get job ASAP. ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। नेटवर्किंग होगी, नेटवर्किंग से और ज़्यादा जॉब्स मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यस, मिलते हैं हम लोग फिर अब नेक्स्ट व्लॉग में। Till then bye bye, take care, all the best.